हेलो फ्रेंड, स्वागत है एक बार फिर से आपका Vstar Education YouTube channel पे। और ये आपका लेक्चर नंबर सेवन है जिसमें हम बात करेंगे rhodopsin Signalling Pathway के बारे में। आपका rhodopsin Signalling Pathway बहुत ज़्यादा इजी होता है, ठीक है ना, बट बच्चे एवे ही कंफ्यूज होते हैं इसमें, तो कंफ्यूजन वाली कोई बात नहीं है क्योंकि अब आप यहाँ से समझने के बाद इसको ज़िंदगी भर नहीं भूल सकते, ठीक है। तो देखो भाई साहब, सेल सिग्नलिंग का ये आपका लेक्चर नंबर सेवन है। इससे पहले लेक्चर सिक्स आपके हो चुके हैं जिसमें मैंने आपको पूरा का पूरा बेसिक बता रखा है और जितने आपके पीछे मैंने पाथवे करवा रखे हैं वे सभी आपके बहुत ज़्यादा बेसिक टू एडवांस करवा रखे हैं। उसी प्रकार हम rhodopsin सिग्नलिंग को भी पढ़ेंगे। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। हमारा सिग्नलिंग का नाम है आपका rhodopsin Signalling Pathway. Rhodopsin क्या होता है, ये एक्चुअली ये rhodopsin सिग्नलिंग में हम देखते हैं कि आपका जो विजन सिस्टम है वो किस प्रकार से चलता है, ठीक है ना। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। देखो आपको जो है हम पढ़ रहे हैं आपका विजन सिस्टम, यानी कि आप किस प्रकार से देखते हो। देखने के लिए आपको एक आंख की जरूरत होगी एंड आंख में क्या पाया जाता है, आंख में पाई जाती है आपकी रेटिना, ठीक है ना। आंख में पाई जाएगी रेटिना एंड रेटिना के अंदर दो प्रकार के सेल होते हैं। ये जो आपकी रेटिना होती है, रेटिना के अंदर आपके दो प्रकार के सेल होते हैं। एक को बोलते हैं हम रोड सेल, दूसरे को बोलते हैं हम कोन सेल, ठीक है ना। एक आपका होता है रोड सेल, दूसरे को बोलते हैं कोन सेल। इसमें जो आपका कोन सेल होता है ये भी आपका तीन प्रकार का होता है, बी जी आर, ठीक है ना, B G R blue green red, ठीक है, ब्लू ग्रीन रेड, ये आपका तीन प्रकार की कोन सेल पाई जाती है, जबकि रोड सेल आपकी एक ही प्रकार की होती है। इस बात को याद रख लेना, ठीक है ना। एंड जब यहाँ पर आप रोड सेल को देखोगे तो हमको इस रोड सेल की ही स्टडी करनी है। अब देखो मैं यहाँ पर आपको एक अलग से रोड सेल बनाने की कोशिश करता हूँ। तो मान लो ये कोई आपकी, मैं यहाँ पर रोड सेल बना रहा हूँ, ठीक है ना, ये आपकी कोई रोड सेल है इस प्रकार से, ठीक है, इस प्रकार से। मुझसे डायग्राम तो सही से नहीं बन पा रहा, बट फिर भी आपके लिए इनफ है। अब यहाँ पर क्या होता है वो चीज़ देखने की कोशिश करो कि ये जो इसका अपर वाला पार्ट होता है इसको हम आउटर सेगमेंट बोल देते हैं एंड इसमें आपकी प्रेजेंट होती है डिस्क, ठीक है ना, डिस्क ऑर्गेनल बोल सकते हो आप, लेकिन ये ऑर्गेनल नहीं होता, ये आपकी लुमेन टाइप की होती है, ठीक है ना, यानी कि एक प्रकार से खाली होती है। तो ये होती है आपकी डिस्क यहाँ पर। इसके बाद क्या होता है कि इसके बाद आपका इनर सेगमेंट आता है जहां पर आपके जो है ऑर्गेनल होते हैं, जैसे कि mitochondria, endoplasmic reticulum, basal body, इस प्रकार से, ठीक है ना। इसके बाद आपका आता है, इसके बाद आपका आएगा न्यूक्लियस, ठीक है ना, इसके बाद आपका आएगा न्यूक्लियस एंड न्यूक्लियस के बाद आपका आता है यहाँ पर ये सिनेप्टिक टर्मिनल, क्योंकि जो रेटिना होती है, रेटिना आपकी जो है वो क्या काम करती है, डायरेक्ट कांटेक्ट करती है आपके जो नर्वस सिस्टम होता है उस चीज से, ठीक है ना।
उस चीज से ये डायरेक्ट कांटेक्ट करती है, ठीक है। यानी कि चलिए आइए, अब आपने इसका स्ट्रक्चर देख लिया है। जो हम rhodopsin pathway पढ़ते हैं, वो जो rhodopsin pathway हम पढ़ेंगे तो वो पढ़ेंगे इन डिस्क के अंदर, ठीक है ना। अब इस डिस्क में भी क्या होता है, इन डिस्क में ये जो आपका बना हुआ है ये होती है इस डिस्क की प्लाज्मा मेम्ब्रेन, इस डिस्क की ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है। एंड इस डिस्क पे ही आपके रिसेप्टर होते हैं, जहां पर आपका जो है फोटोन, यहाँ पर जो लिगेंड है वो है आपका फोटोन, याद रख लेना वो क्या है, वो है आपका फोटोन। तो यहाँ पर आपका फोटोन आकर के बाइंड होता है। चलिए आइए देखते हैं कि किस प्रकार से आपका बाइंड होता है। ये एक और स्ट्रक्चर है आपका ह्यूमन की रोड सेल का, ठीक है ना, ह्यूमन की रोड सेल का। रोड सेल आपकी कहाँ पर पाई जा रही है, रेटिना में। एंड रेटिना आपकी कहाँ पर पाई जा रही है, आई के अंदर, ठीक है ना, जहां पर आपका rhodopsin सिग्नलिंग चल रहा है। अब देखो यहाँ पर किस किस चीज की रिक्वायरमेंट होती है वो देख लो, एंड यहीं से आपसे जो है क्वेश्चन पूछा जाता है। आपसे पूछा जाता है पहला क्वेश्चन कि आपका रिसेप्टर क्या होता है। रिसेप्टर क्या होता है, तो रिसेप्टर आपका दो चीजों से मिलकर के बना हुआ होता है। एक होती है आपकी इलेवन सिस retinal, ठीक है ना, ये आपका क्रोमोफोर होता है। इलेवन सिस retinal ये आपका जो है वो मिला हुआ होता है ऑप्सिन प्रोटीन के साथ, ठीक है ना। यानी कि जो रिसेप्टर है, रिसेप्टर में दो चीज हैं, एक आपका इलेवन सिस retinal, दूसरा है ऑप्सिन प्रोटीन। यहाँ पर मैंने इनएक्टिव क्यों लिखा है उसको मैं आपको आगे बताने वाला हूं। इसके बाद जो लिगेंड होता है, लिगेंड यहाँ पर स्पेसिफिकली आपका फोटोन होता है, यानी कि जो लाइट की रे होती है, लाइट की रे में आपका फोटोन होते हैं, ठीक है। इसके बाद मैंने दोस्तों आपको बताई थी कि इस एक स्पेसिफिक जी प्रोटीन होती है जो कि मैं आपको सारे के सारे पाथवे में बताता हुआ आ रहा हूं। यहाँ पर जो जी प्रोटीन होगी इसको बोलते हैं G alpha transducin, G alpha transducin इसको बोला जाता है। एंड ये जो जी प्रोटीन जहां पर आपका वर्क करती है उसको बोलते हैं इफेक्टर। तो यहाँ पर इफेक्टर के लिए एक आपका एंजाइम्स होता है जिसको बोलते हैं cyclic GMP phosphodiestase, cyclic GMP phosphodiestase. Actual में यहाँ पर जो आपको क्या रिजल्ट मिलने वाला है, तो यहाँ पर आपको हाइपर पोलराइजेशन एंड आपको डीपोलराइजेशन मिलने वाला है। हाइपर पोलराइजेशन डीपोलराइजेशन क्या होता है आगे बात करेंगे। एक न्यूरोट्रांसमीटर रहता है जिसका नाम आपका ग्लूटामेट होता है। एंड यहाँ पर कुछ आपके इनहिबिटर भी पाए जाते हैं जैसे कि अरेस्टीन हो गया। अरेस्टीन को भी हम देखेंगे कि किस प्रकार से आपका अरेस्टीन होता है। एंड आपका rhodopsin protein kinase, rhodopsin protein kinase नाम का भी एक एंजाइम्स होता है। ये दोनों यहाँ पर इनहिबिटर की तरह काम करते हैं, ठीक है ना। इतनी बात समझ में आ गई। तो ये थे कुछ प्लेयर। अब आगे बढ़ते हैं एंड आगे देखने की यहाँ पर कोशिश करते हैं। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं अपना पाथवे। देखो होता क्या है वो चीज देखने की एंड समझने की कोशिश करो कि आपका जो है ये जो rhodopsin होता है, rhodopsin क्या होता है, ये rhodopsin आपका जो है यही यही रहता है आपका रेस्पॉन्सिबल। अगर कोई लाइट आ रही है, अगर कोई लाइट आ रही है, लाइट में आपके फोटोन, याद रख लेना, लाइट में अगर फोटोन आ रहा है तो फोटोन क्या होगा, इस rhodopsin, rhodopsin पे आकर के एज ए लिगेंड बाइंड होगा, एज ए लिगेंड यहाँ पर बाइंड होने वाला है। एंड ये जो आपका rhodopsin है, आर फोर rhodopsin, एंड ये जो आपका rhodopsin है एक्चुअल में ये प्रेजेंट है डिस्क के अंदर, जो मैंने आपको डिस्क बना करके दिखाई थी ना स्टार्टिंग में ही, तो ये आपका डिस्क के अंदर प्रेजेंट है। यहाँ पर जैसे ही आपका फोटोन आया है, फोटोन यानी कि लाइट आई है, लाइट आई है यानी कि डे टाइम है, इस बात को भी याद रख लेना, यानी कि डे टाइम की बात हो रही है। जैसे ही यहाँ पर लाइट आई है, लाइट आने से क्या होगा कि आपका जो यहाँ पर रिसेप्टर है, रिसेप्टर पे आपको पता है रिसेप्टर अब यहाँ पर क्या काम करेगा, जो जी अल्फा, जी अल्फा वाला पार्ट है, जी अल्फा ट्रांसड्यूसिन यानी कि जो जी प्रोटीन है, जी अल्फा टी प्रोटीन रहेगी, वो यहाँ पर जीडीसी, जीडीपी से जो है आपका वो चेंज हो जाएगी जीटीपी में, यानी कि यहाँ पर जीडीपी से चेंज हो जाएगी जीटीपी में। इतनी बात याद रख लेना। जैसे ये यहाँ पर आपका जीटीपी में चेंज होगी तो आपका बीटा एंड गामा, जो बीटा एंड गामा रहेगा वो आपका एक साइड में चला जाएगा, जबकि जो जी अल्फा रहेगी वो जी अल्फा आपका एक्टिवेट होगा। एक्टिवेट होने के बाद जो आपकी जीटीपी एक्टिवेट हुई है इसको ही हम बोलते हैं जी अल्फा टी, इसको ही हम बोलते हैं जी अल्फा टी। ये जी अल्फा टी क्या काम करेगी, ये एक्चुअल में जाकर के फास्फोडाइस्टेज, पीडीई का मतलब होता है फास्फोडाइस्टेज, पूरा नाम होता है इसका cyclic GMP, cyclic GMP phosphodiesterase. तो एक्चुअल में ये क्या काम करता है, ये जो आपका एंजाइम्स होता है ये आपका साइक्लिक जीएमपी, यहाँ पर देखो दिखा रखा है, ये साइक्लिक जीएमपी को कन्वर्ट कर देता है जीएमपी में, साइक्लिक जीएमपी को कन्वर्ट कर देता है जीएमपी में। अब यहाँ पर एक बात और समझने की कोशिश करो, जब यहाँ पर आपका साइक्लिक जीएमपी प्रेजेंट था सेल के अंदर, जब आपका साइक्लिक जीएमपी प्रेजेंट था सेल के अंदर, तो आपका क्या हो रहा था कि जो ये आपको मैंने डिस्क मेम्ब्रेन दिखाई थी, जो डिस्क मेम्ब्रेन थी, यहाँ पर कुछ आपके चैनल पाए जाते हैं, जैसे कि सोडियम कैल्शियम चैनल, जिनको हम गेटेड न्यूक्लियोटाइड चैनल के नाम से जानते हैं, ठीक है ना, याद रख लेना, गेटेड न्यूक्लियोटाइड चैनल के नाम से जानते हैं। तो जब आपका साइक्लिक जीएमपी प्रेजेंट था, जब आपका साइक्लिक जीएमपी प्रेजेंट था, तब ये चैनल आपके एक्टिवेट होते हैं, यानी कि ओपन होते हैं। जब ये ओपन होंगे तो क्या होता है कि आपके जो है सोडियम कैल्शियम अंदर आते हैं, सोडियम कैल्शियम जैसे ही अंदर आते हैं, यहाँ से आपका जो है जो ट्रांसमीटर होता है, जिसको हम ग्लूटामेट बोल देते हैं, जिसको हम ग्लूटामेट बोल देते हैं, ग्लूटामेट आपका एक्टिव होता है एंड वही फिर जाकर आपके ऑप्टिक्स जो नर्व होती है, जो आपकी ऑप्टिक नर्व होती है, उसको सिग्नल प्रोवाइड कराता है। लेकिन ये कब हो रहा था, ये तब हो रहा था आपका जब आपका साइक्लिक जीएमपी प्रेजेंट था, ठीक है ना, साइक्लिक जीएमपी प्रेजेंट था। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ कि जैसे ही आपकी लाइट पड़ी, लाइट आने के बाद क्या हुआ, यहाँ पर आपका साइक्लिक जीएमपी कन्वर्ट हो गया आपके जीएमपी में, ठीक है ना, कन्वर्ट हो गया है जीएमपी में, तो उसके बाद ये चैनल आपके जो है वो क्लोज हो जाएगा, इनएक्टिवेट हो जाएगा। जब इनएक्टिवेट होगा यानी कि अब यहाँ पर ये आपके जो है सही से जितने भी सोडियम कैल्शियम अंदर आ रहे थे वे अंदर नहीं आएंगे। जो यहाँ से ग्लूटामेट ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट होकर के जा रहा था वो अब आपका ट्रांसपोर्ट नहीं होगा। एंड जो ये रोड सेल होती है ये अब जो है एक प्रकार से इनएक्टिवेट हो जाएगी, एक प्रकार से इनएक्टिवेट हो जाएगी। एंड दोस्तों आपको बताया है कि लाइट की प्रेजेंट में आपका जो है कौन सी सेल चलेगी, तो वो आपकी सेल चलती है कोन सेल, ठीक है ना। इसका मतलब यहाँ पर अब कोन सेल चलेगी, रोड सेल आपकी जो है लाइट की प्रेजेंस में नहीं चलने वाली है। अब देखो यहीं पर आपका दूसरा केस आता है, जब आपकी लाइट मान लो अगर ये लाइट यहाँ पर प्रेजेंट ना हो, ये लाइट अगर प्रेजेंट नहीं होगी, आज जो आपका rhodopsin है rhodopsin एक्टिवेट ही नहीं हो पाएगा। जब ये आपका एक्टिवेट नहीं हो पाएगा तो जीटीपी का आपका यहाँ पर हाइड्रोलाइसिस ही नहीं हो पाएगा, यानी कि जीडीपी लगी रहेगी, ठीक है ना। जब जीडीपी लगी रहेगी तो आपका फास्फोडाइस्टेज अब ये काम नहीं करेगा जो आपका साइक्लिक जीएमपी को कन्वर्ट कर रहा था जीएमपी में। जब ये नहीं करेगा तो भाई साहब आपका जो है ये वाला पाथवे रहेगा, ये वाला पाथवे रहेगा। यहाँ पर आपका जो है यहाँ पर मोर न्यूरोट्रांसमीटर जो कि आपके ग्लूटामेट, जो कि आपके ग्लूटामेट है, ग्लूटामेट आपके जो है बनते रहेंगे, ठीक है ना, वे आपके बनते रहेंगे ग्लूटामेट। एंड जो है ये आपका जाकर के कहाँ पर ऑप्टिक नर्व पे काम करेंगे, ठीक है ना, ऑप्टिक नर्व पे आपके काम करने वाले हैं। इतनी बात समझ में आ गई तो बहुत अच्छी बात है। बस यही कहानी थी। अब इसमें एक कहानी और बता देता हूं आपको। देखो भाई साहब यहाँ पर मैंने आपको कहा था कि ये इनएक्टिव फॉर्म लिखा हुआ है, ठीक है ना, यहाँ पर आपको इनएक्टिव फॉर्म मिल रही होगी रिसेप्टर में देखने को। तो एक्चुअल में क्या होता है कि इस रिसेप्टर पे, इस रिसेप्टर पे जैसे ही आपका लाइट पड़ती है तो जो ये आपके 11 सिस retinal है एक्चुअल में ये एक्टिव हो जाते हैं एंड एक्टिव होने के बाद ये कन्वर्ट हो जाते हैं 11 ट्रांस retinal में, 11 ट्रांस retinal में। इस फॉर्म को आपका जो है एक्टिवेटेड फॉर्म बोला जाता है, एक्टिवेटेड फॉर्म आपका बोला जाता है। तो बस इतनी सी ही कहानी थी आपकी, ठीक है ना, इतनी सी ही कहानी थी आपकी। अब देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, अब यहाँ पर आपके इनहिबिटर की कहानी आती है, इनहिबिटर की कहानी आती है। एंड इनहिबिटर आपका कैसे काम करता है वो भी देखने की यहाँ पर कोशिश करो। ये इसके जो मैंने आपको समझाया है ये आपके स्टेटमेंट लिखे हुए हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखो ये आपका वही पाथवे है जो मैंने आपको पीछे समझाया। अब यहाँ पर इनहिबिटर की कहानी आ जाती है। इनहिबिटर को समझने की कोशिश करो कि आपका जैसे ही यहाँ पर लाइट आती, जैसे ही यहाँ पर लाइट आती और हमको क्या करना है, हमको इस लाइट को स्टॉप करना है, ठीक है ना। ये जो लाइट आ रही है, अब देखो दो प्रकार की लाइट होती है, एक होती है जो आपकी सन से आती है यानी कि सूरज से आती है, दूसरी होती है जो आपकी मून से आती है, दूसरी होती है जो कि आपकी मून से आती है। तो अगर सन की लाइट आ रही है, अगर सन की लाइट आ रही है तब क्या होने वाला है, जो आपका, जो आपका, जो आपने देखा कि जो आपका गेटेड आयन चैनल है वो क्लोज होगा, वो आपका कंप्लीटली क्लोज होने वाला है।
लेकिन जो आपकी मून से लाइट आती है तब वहां पर जो है ये प्रोसेस काम में आता है, ठीक है ना। देखो आप रात में मून के चांदने से, अगर मून की रोशनी है तो मून की रोशनी से जब कोई चीज देखते हो तो वो आपको ग्रे ही चमकेगी, वो आपको ग्रे ही चमकेगी, उसका एक ही कलर चमकने वाला है। ऐसा नहीं कि आपको रेड अलग से चमके, आपको जो है येलो अलग से चमके, आपको कोई सा भी फूल देख लो वो आपको ग्रे ही चमकेगा रात में, ठीक है ना। यानी कि कोई सा भी आपको कलर डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते, लेकिन चमकता तो है ना, चमकता है तो वो जो आपको रात में चमकता है, वो जो रात में चमकता है उसके लिए, उसके लिए जो ये लाइट आ रही है, लाइट आने के बाद जो हमारा पाथवे जो वो ब्लॉक हो रहा था, जो गेटेड आयन चैनल ब्लॉक हो रहे थे, उसको बंद करना जरूरी है, उसको बंद करना जरूरी होता है। तो यहाँ पर काम आता है वो आपका दो चीज का, एक होती है आपकी अरेस्टीन, एक होता है आपका अरेस्टीन एंड दूसरा होता है आपका प्रोटीन काइनेज। दूसरा क्या होता है, protein kinase, protein kinase, protein kinase, ठीक है ना। तो स्टार्टिंग में क्या होगा, जैसे यहाँ पर लाइट आई है रिसेप्टर से ऐड होगा यहाँ पर आपका सबसे पहले प्रोटीन काइनेज। यहाँ पर देखो सबसे पहले आपका प्रोटीन काइनेज, इसका पूरा नाम होता है रोडोप्सिन प्रोटीन काइनेज, पूरा नाम rhodopsin protein kinase. Rhodopsin protein kinase, एक रोडोप्सिन प्रोटीन काइनेज आएगा, लेकिन ये आपका पार्शली एक्टिवेट करेगा, इसलिए इसको टू फॉस्फेट की जरूरत पड़ेगी, यानी कि अब आपका दूसरा रोडोप्सिन काइनेज आएगा, दो फॉस्फेट लगेंगे एंड जैसे ही दो फॉस्फेट लगेंगे यहाँ पर आपका अरेस्टीन के लिए जो है अब यहाँ पर बाइंडिंग साइट की लोकेशन बन जाएगी, यानी कि यहाँ पर आपका अरेस्टीन आकर के जुड़ जाएगा। एंड जैसे ही ये अरेस्टीन जुड़ेगा तो जो लाइट से याद रख लेना, अब जो आपका गेटेड आयन चैनल जो देखो यहाँ पर क्या होगा, जैसे यहाँ पर अरेस्टिन आकर के जुड़ा तो जो आपका cyclic GMP, cyclic GMP convert हो रहा था जीएमपी में, कन्वर्ट हो रहा था जीएमपी में, एंड यहाँ पर ये कन्वर्ट हो रहा था, तो अब ये कन्वर्ट नहीं हो पाएगा, ये कन्वर्ट नहीं हो पाएगा, यानी कि अब जो है रोड सेल, जो आपकी रोड सेल होती है वो रात में भी आपको रोशनी दिखाती है। तो अब समझ में आई कि दिन में हम किस प्रकार से देखते हैं, कौन सेल से देखते हैं, लेकिन रात में हमें रिक्वायरमेंट तो रोशनी की भी होती है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा डिम लाइट की होती है, वो बहुत ज़्यादा डिम लाइट की होती है। एंड उसको देखने के लिए हमें जो अरेस्टीन एंड आपका रोडोप्सिन प्रोटीन काइनेज है, ये दो प्रोटीन हेल्प करती है। तो ये था गाइज आपका सिग्नलिंग का पाथवे, विजन सिग्नलिंग का पाथवे। I hope guys आपको समझ में आया होगा। जो यहाँ पर कॉन्सेप्ट है जो मैंने आपको समझाया है वे सब यहाँ पर लिखा हुआ है, आप एक बार पढ़ लेना, ठीक है ना, ये चीज आप एक बार देख लेना। तो मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में दोस्तों, तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।